Jharkhand के विधानसभा चुनाव के नतीजे आ रहे हैं और हम लोग लगातार हॉट सीट की बात कर रहे हैं। एक हॉट सीट कैंडिडेट की वजह से नहीं है, एक शख्सियत की वजह से है। वो शख्सियत हैं महेंद्र सिंह धोनी, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी। कौन सी सीट है वो और वहाँ क्या हाल रहा, लोग ये भी जानना चाहते हैं धोनी वाली सीट पे क्या हुआ।
देखिए, पहले तो ये स्पष्ट कर दूं, जिस वजह से आप लोगों ने सुबह मुझे ट्रोल करा था लाइव में कि वो धोनी की सीट है, धोनी प्रत्याशी नहीं है। लेकिन भाई जिस जहाँ पे धोनी का घर है वो सीट की एक बड़ी पहचान तो धोनी से रहेगी। तो रांची में रांची में ये तो छः विधानसभाएं हैं, लेकिन उसमें से हटिया विधानसभा जो है उसमें धोनी का घर पड़ता है। धोनी के घर को लेकर भी वहाँ बड़ा कन्फ्यूज़न है। पहले धोनी एक दूसरे घर में रहते थे, अब कुछ साल से उन्होंने अपना फार्म हाउस बना लिया बड़ा सा, जहाँ की तस्वीरें आप देखते भी हैं, वहाँ लीची वगैरह वो उगाते रहते हैं। तो उनका जो फार्म हाउस है वो पड़ता है हटिया विधानसभा क्षेत्र में। तो हम आपको हटिया का ही सबसे पहले बता देते हैं कि रांची की हटिया विधानसभा से कौन जीता। ये नतीजा है। भारतीय जनता पार्टी के नवीन जायसवाल ने यहाँ से जीत हासिल की है और कांग्रेस के अजय नाथ शाहदेव यहाँ नंबर दो पर रहे हैं। नवीन जायसवाल को मिले एक लाख बावन हज़ार से ज़्यादा वोट, अजय नाथ को मिले एक लाख अड़तीस हज़ार से ज़्यादा वोट, अंतर रहा चौदह हज़ार छः सौ तेईस वोट का। तो शहरी सीट है, यहाँ वैसे भी भाजपा का डोमिनेंस रहा है रांची की पूरे ज़िले में ही, और वो इस बार भी दिखा। जब हम गए थे तो भी लोगों को दिखा था कि कमोबेश सबका यही कहना था कि भारतीय जनता पार्टी के प्रभुत्व में रांची में काम उनके हिसाब से ही हुआ है। कुछ चीज़ों की वो शिकायत भी कर रहे थे, जैसे कि रिम्स के आसपास जाम बहुत लगता है तो जाम कम हो जाए, इस तरह की कुछ जो शिकायतें होती हैं लोगों की, जो कि स्वाभाविक भी है, तो वो चीज़ें थी। हटिया तो धोनी की विधानसभा है, लेकिन रांची की कुछ और भी प्रोमिनेंट सीटें हैं, तो आप चाहें तो उसका एक दो सीटों का बता दें।
ठीक है, मैं बताता हूँ। सबसे पहले रांची की ही बात कर लेते हैं हम लोग। रांची आ जाओ रांची, और ये आ गई रांची सीट। तो रांची सीट पर जो मुकाबला था वो भारतीय जनता पार्टी और झारखंड मुक्ति मोर्चा के बीच में था और चंद्रेश्वर प्रसाद सिंह यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट थे, उन्हें एक लाख सात हज़ार दो सौ नब्बे वोट मिले और महुआ मांझी झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रत्याशी थे, उन्हें मिले पिचासी हज़ार तीन सौ इकतालीस वोट और इक्कीस हज़ार नौ सौ उनचास वोट के मार्जिन से वो ये चुनाव हार गई हैं महुआ मांझी।
महुआ मांझी बहुत वहाँ साहित्य वगैरह में इनका नाम है, साहित्य से जुड़ी हैं, लेखन करती हैं। सीपी सिंह बड़े बड़े पुराने चावल हैं भारतीय जनता पार्टी के और कई बार के विधायक भी हैं। इस बार का चुनाव कुछ लोग डावाडोल भी बता रहे थे इनका, कुछ राउंड की गिनती के बाद आप आज पीछे भी चल रहे थे, लेकिन पुराने नेता हैं, आखिर आते आते आखिरी में बाईस हज़ार वोट के करीब से इन्होंने जीत हासिल कर ली।
तो ये रांची शहर की सीट है। इसके अलावा एक सीट और सिल्ली की बात कर लेते हैं हम।
सिल्ली सिल्ली बता दीजिए।
रांची में वैसे तो कितनी छः सीटें आती हैं और लेकिन हम आपको यहाँ की जो प्रमुख सीटें हैं उनकी हम आपको बातें बता देते हैं। सिल्ली सीट है, वो रांची शहर की सीट थी और सिल्ली सीट से अमित कुमार झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रत्याशी थे और आजसू पार्टी से सुदेश कुमार महतो यहाँ पर प्रत्याशी थे। तो अमित कुमार जो जेएमएम से थे उनको तिहत्तर हजार एक सौ उनहत्तर वोट मिले और इन्हें मिले उनचास हजार तीन सौ दो वोट। तो तेईस हजार आठ सौ सड़सठ वोटों के मार्जिन से ये चुनाव हार गए हैं सुदेश कुमार महतो।
सुदेश महतो आजसू के मुखिया हैं और अगर एक बार फिर हम सिल्ली सीट दिखा सकें, आजसू के मुखिया हैं और आजसू आप जानते ही हैं कि NDA की सहयोगी दल रहा है। आजसू का प्रदर्शन इस चुनाव में बहुत ही निराशाजनक NDA के पर्सपेक्टिव से रहा। इसलिए भी निराशाजनक रहा क्योंकि तीन तीन फीसदी वोट मिले आजसू को जो NDA के सहयोगी पार्टी है और तीन फीसदी के करीब ही वोट मिले आरजेडी को जो इंडिया गठबंधन की है साथ ही। लेकिन इसी तीन प्रतिशत वोट के साथ आरजेडी ने चार सीटें निकाल ली और इसी तीन प्रतिशत वोट के साथ आजसू एक सीट निकाल पाई है। और ये भी एक वजह है कि भारतीय जनता पार्टी झारखंड में, NDA गठबंधन झारखंड में कमबैक नहीं कर पाया क्योंकि उनका सहयोगी दल आजसू के मुखिया ही अपनी सीट से चुनाव हार गए। एक जो मैं यहाँ थोड़ा ट्रिविया देना चाहूँगा आपको ये कि जेएलकेएम जयराम महतो की पार्टी से भी ये कैंडिडेट देवेंद्र महतो यहाँ पर उतरे हुए थे। आ, इनको बढ़िया वोट मिले, इकतालीस हज़ार सात सौ पच्चीस वोट इनको मिले हैं।
अच्छे खासे वोट इनको मिल गए।
जो विनिंग कैंडिडेट हैं उनसे इनका अंतर तीस हज़ार वोट का रहा है। तो देखिए इकतालीस हज़ार वोट इनको मिले हैं और वहीं दूसरी तरफ जेएमएम और आजसू के प्रत्याशी में अंतर कितना रहा है, तेईस हज़ार वोट का। तो इस इससे आप प्रेजेंस का अंदाज़ा लगा सकते हैं क्योंकि इनके बाद फिर अगले दो नंबर पे इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं तो जिनको वोट कुछ खास नहीं मिले, इनको भी डेढ़ हज़ार वोट के मिले, इनको चौदह सौ उनचास वोट मिले। तो इसका मतलब कि ये चूँकि जयराम ने अपनी सीट तो निकाली ही है, लेकिन कुछ और सीटें जिन पे उनकी पार्टी की थोड़ी प्रेजेंस रही और ऐसी प्रेजेंस रही कि किसी और के लिए उन्होंने डैमेज करने का काम किया, उनमें से एक सीट है ये आपकी रांची में आने वाली सिल्ली।
तो झारखंड की राजधानी रांची की ये सीट और ख़ास तौर पर धोनी की सीट, जो सुबह से कहा जा रहा है कि धोनी की सीट, जहां पर धोनी का घर आता है, उस सीट का क्या हाल रहा। ऐसे ही लगातार तमाम हॉट सीट और रिजल्ट के बाद के एनालिसिस हम आप तक यूं पहुंचाते रहेंगे। कैमरे के पीछे मेरे साथी असद हैं, मेरे साथ इस बातचीत में अभिषेक हैं, मेरा नाम विकास वर्मा है। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।